हलो स्टुडेंट गूड मारें आज आप लोगों के सामने क्लास इप्त का सोचन लेकर आया हूं जिसका चैप्टर फूर वेदर एंड प्लाइमेट जिसका मतलब होता है वेदर का मतलब एक मोशंद और प्लाइमेट का बीच में जानेंगे कि वेदर क्या चीज़ होती है और क्लाइमेट क्या होता है तो उसको हम लेके आए हैं आपके सामने तो वीडियो को देखिएगा और जहां पर कोई भी समस्या होती है आप लोग कमेंट जरूर किया करिए तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं वेन वी तॉक अबाउट द वेदर वी मीन कंडिशन आफ द एयर अरांड अस इन इसमाल एरिया विच आर सब्जेक्ट तो चैंज इन शॉट पीरियोट आफ ताइम कहने का मतलत जब हम बात करते किसकी वेदर की वेदर का मतलत कंडिशन आफ द एयर एरांड इसमाल एरिया मतलब एक छोटे से छेत्र का इस्थिति जो की कुछ समय के लिए वहां पे मौसम में जो बदलाव होता है वही हमारा वेदर होता है मतलब कुछ समय के लिए जो उस जगह पे बदलाव देखा जाता है जैसे अभी अपके यहां पर धूप है थोड़ी देर के बाद एक एक मोशम बना बारिस हो गई फिर धूप निकल गए थोड़ी देर के लिए जो बदलाव आया बादल आया बारिस होई यही हमारा वेदर मतलब कुछ समय के लिए आता है और वो चला जाता है वेदर इस नाट दशेम आल ओवर दा वर्ल्ड बट इस ऑनली कंफाइंट टू इसमाल रिजन वेदर जो है अभी आप समझ रहे पूरे आल ओवर वर्ल्ड या आल आफ एक कंट्री का ले लिए सब जगह एक जैसा नहीं होता जैसे अभी एक किसी जगह पर बारिस हो रही है तो कहीं पर भी धूप निकला आप पास दस किलो मेटर का ही डिफरेंस में देख लीजिए पता कर सकते हैं आप लोग जैसे करते हैं कॉल के माद्ट जैसे यहां पर बारिस हो रही आप पता कि दूसरे जो हमारे डिस्ट सबसे पहले आप ले लिजे समर सीजन समरब सिजना घर्मी यहां समय करना वेदर कांटियों क्लाइमेट वहा लगाता शरुष में कर लग कर नी Aa Life रह synt वींटर आया तो विंटर के बाद आपके शमार आएगा यह आएगा अच्छे पन्फर्म रहता है लेकिन वैंधर कंफर्म नहीं होता भी ठंडी के मैने में एक बादल बना बारिस हो गई लेकिन खृण जो है हमारा कनफर्म है अनलाइक वेदर क्लाइमेट डज नाट चेंज मैंने बताया तो थोड़ी समय के लिए बदल सकता है लेकिन क्लाइमेट हमारा नहीं बदल सकता है इसलिए का जा रहा है कि इसमें थोड़ा सा केस में नहीं है कि थोड़ी बहुत चेंज हो सकती है लेकिन यह कहिए पूरे पीरियाट आफ टाइम को बदल दे तो यह पॉसिबल नहीं होता तो यह रहा बच्चों आपक वेदर और क्लाइमेट में डिफरेंस इसके आगे हम एक एक चीज को फिर से अलग से डिफाइन करते हुए समझाओंगा तब तक इसको आप लोग देखिए समझीए और जो नहीं समझ में आ रहा है कमेंट करिए डाट सौल थैंक्यू